Hello friends, welcome to trade for wealth trading academy. आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखने वाले हैं ओआई डेटा शीट का, that is PCR. This is called as put call ratio. PCR is called as put call ratio. ये मतलब जनरली क्या होता है, ये मतलब पुट को कॉल से डिवाइड कर देते हैं, मतलब पुट का OI बोलो उसको कॉल के OI से डिवाइड कर देते हैं, that is called as PCR. And one of the most important term है PCR, क्योंकि कहाँ से मार्केट बाउंस बैक होगा ये PCR पे जनरली डिफाइंड होता है। तो ये PCR का एक रेंज है, वो रेंज आपको समझना काफी इंपॉर्टेंट है। तो PCR का मैं रेंज बता देता हूँ। जब भी PCR में आप पुट का OI, जो भी कुछ OI है, चेंज इन OI या टोटल OI लो, कॉल के OI से डिवाइड करोगे तभी कुछ तो एक रेंज आएगा। ये रेंज काफी इंपॉर्टेंट होता है। जनरली ये रेंज 4 पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। जनरली ये 1, यहाँ पे 1.3, यहाँ पे 1.7, यहाँ पे 0.7 एंड यहाँ पे 0.5। जनरली 1 अगर रेशियो आया 1 के आजू बाजू में, मतलब 0.9 टू 1.1 ये रेशियो अगर आया तो मार्केट साइडवेज होता है, मतलब ऑप्शन शॉर्टिंग का गेम होता है। 1.1 टू 1.3 बुलिश होता है मार्केट, 1.3 टू 1.7 स्ट्रॉन्ग बुलिश होता है। सेम एज 0.9 टू 0.7 बेरिश होता है एंड 0.7 टू 0.5 के बीच में स्ट्रॉन्ग बेरिश होता है। बट एक रिवर्सल एक होता है जो PCR से हम लोग इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जनरली 1.7 टू 2 का एक रेंज ऐसा है कि जहां पे मार्केट ऑलवेज एक रिवर्सल देता है, मतलब मार्केट ने अगर एक टॉप बनाया और PCR मेरा 1.7 टू 2 के बीच में अगर है तो ये डाउनफॉल आना स्टार्ट होगा। मार्केट सेम एज गिर रहा है और PCR नीचे के बाजू में 0.3 टू 0.5 के रेंज में अगर है तो ऑलवेज यहाँ से बॉटम बनेगा और यहाँ से बॉटम से मार्केट घूमेगा। तो ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट होते हैं मार्केट रिवर्सल के लिए, that is less than 0.5 and greater than 1.7। ये तो सबको पता है कि भाई 1.3 टू 1.7 बुलिश होगा and 0.7 to 0.5 to 0.7 strong bearish होगा। बट रिवर्सल कभी होता है तो 1.7 ऑनवर्ड्स बेरिश होना एंड 0.5 के डाउन रहेगा तो बुलिश के लिए आता है। ये कैसे कैलकुलेट करते हैं मैं बताता हूँ। यहाँ पे आपको कैलकुलेट करने की भी जरूरत नहीं है, यहाँ पे रेडीमेड यहाँ पे आपको टोटल करके आ जाता है। यहाँ पे आपको PCR दिखेगा, यहाँ पे टोटल OI है, that is open interest है पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का पर्टिकुलर टाइम फ्रेम के साथ। Ideally I can suggest Nifty के लिए आप 5 मिनट्स टाइम फ्रेम यूज कर सकते हो, एक्सपायरी के दिन 3 मिनट्स टाइम फ्रेम भी चलेगा। आज एक्सपायरी दिन है 27 का, तो एक्सपायरी के दिन ही मैं बताता हूँ कि कहाँ कहाँ से मार्केट रिवर्सल होता है। एवरी 3 मिनट्स में जो भी कोई स्ट्राइक प्राइस है, ये स्ट्राइक प्राइस के लिए ये मेरा C, total C and total P है, ये पुट को कॉल से मैं डिवाइड करूंगा तो ये मेरा PCR ratio आएगा। आज अगर आप देखोगे तो सबसे लोएस्ट PCR यहाँ पे आया था 0.37, जो मैंने लेवल बताया कि 0.3 टू 0.5 बुलिश होता है, तो यहाँ पे देखो कि ये PCR 0.37 आया। At the same time change in OI भी मेरा स्ट्रॉन्ग बुलिश है, इसके लिए बुलिश था। मतलब 15/2 को, मतलब 3:02 को आज एक्सपायरी के दिन जो मैंने बताया वही मैं बता रहा हूँ आपको। ये 0.3 मतलब यहाँ से मार्केट रिवर्सल देगा 15/2 को, 15/2 को मतलब 3 बजे। आप यहाँ पे आके अगर देखोगे 3:02 पे, यहाँ पे मैं 1 मिनट का टाइम फ्रेम कर लेता हूँ और आपको यहाँ पे दिखेगा ये है मेरा 3 बजे, 3:02 मतलब यहाँ पे ये कैंडल को आपको कंफर्म हो गया कि 17,700 से 17,060 पॉइंट का movement on the expiry day. अरे भाई ये बहुत बड़ा मोमेंटम होता है। तो ये कहाँ से आइडेंटिफाई किया मैंने? जस्ट PCR से। ये PCR जब भी 0.37 गया, इसका मतलब यहाँ से मार्केट रिवर्सल होने वाला है और ये मार्केट ने जंप दे दिया क्योंकि ये भी स्ट्रॉन्ग बुलिश हो गया ना। तो आपको सिर्फ PCR नहीं, PCR के बाद जो चेंज इन OI का जो पोजीशन का डेप्थ है वो भी मुझे देखना है कि ये मुझे क्या बोल रहा है, ये स्ट्रॉन्ग बुलिश बोल रहा है क्योंकि यहाँ पे कॉल राइटिंग पॉजिटिव है, पुट राइटिंग नेगेटिव है, डिफरेंस पॉजिटिव है, इसके मतलब स्ट्रॉन्ग बुलिश होगा, स्ट्रॉन्ग बुलिश होगा। उसके साथ PCR भी मेरा लोअर रेट पे है 0.37। This is a live practical example. Same as top most में क्या बोला है मैंने, 1.7 के आजू बाजू में मुझे रिवर्सल दिखेगा। आपको रिवर्सल देखना है तो देखो यहाँ पे कहाँ पे तो था 1.6 डॉट 1.7 ऐसे मिलना डिफिकल्ट है, तो 1.61 यहाँ पे PCR 1.6 और स्ट्रॉन्ग बेरिश मिला, खत्म। यहाँ पे मुझे शॉर्ट करना था 1417, 1417 मतलब 2:17, बराबर है। तो देखते हैं 2:17 पे मुझे निफ्टी ने शॉर्ट का सिग्नल दिया क्या। ये देखो मुझे शॉर्ट का सिग्नल यहाँ पे मिला, यहाँ से मोमेंटम 17,700 से 17,653, 50 पॉइंट का मूवमेंट। अगेन यहाँ पे just look at guys, just PCR को देखते हुए और चेंज इन OI को देखते हुए जस्ट मैंने एक डिसीजन ले लिया कि मुझे क्या करना है। That's the magic, that's the power of magic. ये PCR काफी बहुत ही वर्क होता है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे 1.64 गया, दिख रहा है यहाँ पे, ये दो जगह पे। यहाँ पे देखो बेटर वे, बेस्ट वे, यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ इसके लिए नहीं, आपको खुद देखने आना चाहिए। ये 1.8 आया, मतलब रिवर्सल है मेरा 12:20 को, रिवर्सल मतलब बेरिश होने वाला है, तो यहाँ पे मुझे स्ट्रॉन्ग बेरिश बता दिया 12:20, उसके साथ वो भी दिखना चाहिए स्ट्रॉन्ग बेरिश 12:20, 12:20, गुड। 12:20 को यहाँ पे शॉर्ट का सिग्नल दिया था, यहाँ पे था 17,700, वहां से मेरा लो मारा 25 से 30 पॉइंट दिया, 1 मिनट का है, और क्या चाहिए आपको, जस्ट रिवर्सल आते हैं। That's the magic friends, that's the magic of क्या है मेरा रिवर्सल देखने के लिए। और लोअर साइड मुझे क्या देखना है, 0.3 टू 0.5 का अगर कहाँ पे लोअर साइड में अगर मुझे दिख रहा है तो that will also give the good bounce back. जैसे मॉर्निंग में था, यहाँ पे दिख रहा है 9:20 को ही मुझे 0.55 था, इसके लिए मॉर्निंग में बुलिश हो गया था। देखो ना आज का ये 0.55, ठीक है, मॉर्निंग में जनरली 0.3 टू 0.5 बुलिश होता है, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बुलिश भी दे दिया, 9:20 को ही दे दिया सिग्नल मुझे 9:20, ये स्ट्रॉन्ग बुलिश दिया, नीचे आया फिर से कॉस्ट टू कॉस्ट गया यहाँ पे। इसके बाद अगर आप यहाँ पे लेते हैं एंट्री, बट ये बॉटम बन गया कि सिग्निफिकेंस आता है 920 920 के यहाँ पे बॉटम बन गया था, like that one. So this is Nifty and bank Nifty दोनों के लिए एप्लीकेबल होता है। One can use in the bank Nifty also same concept, but यहाँ पे मुझे और एक कंसेप्ट सिखाना है। ये एक्सपायरी के दिन था, अदर डे के लिए आप 5 मिनट टाइम फ्रेम भी यूज कर सकते हो। 5 मिनट टाइम फ्रेम में आपको अलग अलग सिचुएशन देखने मिलेंगे। Let us से 21 का सिचुएशन अगर मुझे देखना है, this is 21, आप कोई भी डे का जाके देख सकते हो वहाँ पे। तो मुझे यहाँ पे जस्ट PCR scroll down करना है और लोअर साइड में कहाँ पे 0.5 0.7 दिया है, यहाँ पे भी देखो 0.5 के यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेरिश था, फिर से बुलिश हो गया, यहाँ से मार्केट भागा रहेगा compulsory. But I will check 0.3 to 0.5 का range, that will give the clear cut idea. ये 0.44 है मॉर्निंग में, but generally I will prefer the data after 9:30, तो ये रेंज में चल जाएगा 0.6, मतलब 9:30 के बाद बुलिश हुआ क्या 21st के दिन आप जाके चेक कर सकते हो, मुझे नहीं पता बट हुआ क्या। बट इसमें मैंने क्या बोला है, जस्ट यहाँ पे देखो, बट यहाँ पे बेरिश है, नहीं चलेगा, मुझे इसके साथ बुलिश भी होना बहुत ज़रूरी है, जो मुझे यहाँ पे दिखा एटलीस्ट बुलिश। तो कहाँ पे दिखा 10:37 को, 10:37 21 को, 10:37 यहाँ पे कहाँ पे तो मुझे दिखा एंड है, यहाँ पे बात दिया ना इसने बुलिश सिग्नल दिया, बट यहाँ पे सॉफ्टवेयर बाय है क्या? सॉफ्टवेयर बाय है नहीं तो मत बाय करो, यहाँ पे कहाँ पे तो बाय कर सकते थे। उसके साथ सॉफ्टवेयर भी बाय होना बहुत जरूरी है। तो ऐसा कॉम्बिनेशन में अगर आप करोगे तो आपका PCR काफी इफेक्टिवली आपको देखने मिलेगा। यहाँ पे और एक PCR मैंने दिया हुआ है, वो भी काफी इफेक्टिव है, उसका मैंने एक वीडियो भी डाला हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हो। That is this PCR value. ये PCR वैल्यू ओवरऑल रेंज मुझे फाइंड आउट करने के लिए बताता है कि उसके साथ अगर ये रेंज में मैच हो गया, ये जो ऑप्शन चेन में का जो PCR है ये रेंज फाइंड आउट करने के लिए देखना है। यहाँ पे जनरली आपको रेशियो देखना है 1/7 एंड 1/11, ये दो रेशियो आपको देखना है। जनरली मैंने ऐसा ऑब्जर्व किया है कि 1/7, 1/11 या 7 और 11, ये दो ऐसे नंबर्स है कि जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करते हैं। After even the live market में भी आप देख सकते हो या ऑफलाइन मार्केट में भी ये काम में आएगा। अगर मैं अभी तो मार्केट क्लोज हो चुका है, टुडे is 27, 28 का अगर मुझे रेंज बताना है तो यहाँ पे 1/7, 1/11 चाहिए, 1/11 तो है नहीं, तो ये 13 में ले सकता हूँ, या ज़्यादा से ज़्यादा ये 7 है, बराबर है, 7 ही है। तो मेरा 17,550 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, उसके बाद का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है 17,300, that's it. Resistance के लिए अगर मुझे देखना है तो 17,750 एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, that's it. ये आप फाइंड आउट कर सकते हो, 7 या 1/7, 11 या 1/11, ये 4 नंबर्स आपको आइडेंटिफाई करना है। That will gives a idea कि कहाँ से मार्केट मेरा रिवर्सल होगा, कहाँ तक जाएगा। मतलब अगर मंडे को एनी बाय चांस अगर गैप डाउन अगर ओपन होता है तो 17,350 और 300 के आसपास, तो मैं शॉर्ट नहीं करूंगा क्योंकि यहाँ का PCR already 7.5 है, that will show कि ये बाउंस बैक होगा यहाँ पे सपोर्ट लेके। अगर गैप अप अगर ओपन होता है 17,750 तो I will cautious, क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ से रिवर्सल होने के चांसेस ज़्यादा, और इसके बाद ये 17,900, तो ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करते हैं लाइक that way में। तो PCR आप ये OI analysis से भी यूज कर सकते हो। OI analysis का PCR बहुत इंपॉर्टेंट है। ये PCR को अगर आप ये पोजीशन के साथ मैच करोगे वो लेवल जैसे मैंने बताया है 0.3 to 0.5 strong reversal bearish to bullish होने के लिए, एंड 1.7 टू 1.92 के पास जो बुलिश था वो बेरिश सिग्नल कन्वर्ट होने के लिए काम में आएगा। तो आप इसको जाके बैक टेस्ट करो, बहुत सारा डेटा अवेलेबल है, कोई भी इंडिकेटर आप यूज कर सकते हो, मेरे सॉफ्टवेयर इंडिकेटर के साथ भी आप ये यूज कर सकते हो। दिवाली के काफी अच्छे ऑफर चल रहे हैं ओआर डेटा के साथ, मिस मत करो। This is a one time investment. OR data में आपको ओआर डेटा शीट्स और उसके लर्निंग के वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। तो एंड हमारा जो भी कुछ ऑप्शन का डेटा का कोर्स है, मतलब ऑप्शंस के स्ट्रैटेजीज सिखाने वाला जो कोर्स है जो नवंबर से स्टार्ट होने वाला है, those are interested they can join. तो वो स्ट्रैटेजीज प्लस ये sheet plus software, that will no one can beat you, trust me, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.